अस्सलाम वालेकुम क्लास। आज का जो हमारा लेक्चर है वो रिकॉर्डिंग ऑफ assets के बारे में है। रिकॉर्डिंग का मतलब है जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस assets से रिलेटेड होती हैं उनको हमने कैसे लिखना है, कैसे रिकॉर्ड करना है, क्या फॉर्मेट है, कौन से debit and credit के रूल्स हैं जो assets की रिकॉर्डिंग पे अप्लाई होते हैं। तो debit Credit Rules पढ़ने से पहले हम देखते हैं assets क्या होते हैं। Assets are economic resources that are owned by the business, यानी ये वो इकोनॉमिक रिसोर्सेज होते हैं जो कंपनी की ओनरशिप में होते हैं and are expected to provide positive future cash flows, और इनकी वजह से कंपनी को बिजनेस में फ्यूचर कैश फ्लोज होता है, यानी कि इनको फ्यूचर में कैश मिलता है, कैश इंक्रीज होता है इनकी वजह से। अब for example we have cash account, accounts receivable, notes receivable, supplies की हम बात कर ले, land, building, office equipment, furnitures, fixtures, और अम, आप अम, कोई व्हीकल है, कोई अम, यानी कि कार है, ये तमाम आपके assets होते हैं क्योंकि कंपनी ये ओन करती है, कंपनी की ओनरशिप में होते हैं। तो इंक्रीज और डिक्रीज assets होते रहते हैं। इंक्रीज और डिक्रीज का मतलब है अगर आप कोई एसेट परचेज कर रहे हैं तो एसेट इंक्रीज हो रहा है, कोई एसेट आप सेल कर रहे हैं तो एसेट आपके पास से डिक्रीज होता है। तो ये ट्रांजेक्शन्स होती हैं, इन ट्रांजेक्शन को हम कैसे रिकॉर्ड करते हैं। Assets की रिकॉर्डिंग के जो रूल्स हैं वो ये है कि अगर assets इंक्रीज हो रहा है तो उसको हम debit कॉलम में लिख देते हैं और अगर एसेट डिक्रीज हो रहा है तो उनको हम credit कॉलम में लिख देते हैं। तो ये assets के रूल्स हैं। ये कुछ ट्रांजैक्शंस हैं, बिजनेस ट्रांजैक्शंस हैं, इनको हम देखेंगे कि कैसे हम इनको रिकॉर्ड करते हैं, रिकॉर्ड का क्या फॉर्मेट है, रिकॉर्डिंग का क्या फॉर्मेट है। सो, ये जर्नल एंट्रीज का फॉर्मेट है कि इनको हम किस तरह से रिकॉर्ड करते हैं। सबसे पहले हम कंपनी का नाम लिखते हैं, अगर गिवन है तो आप नेम ऑफ द कंपनी लिख लीजिए। उसके बाद जनरल जर्नल एंट्रीज लिखते हैं। फिर चार ये मेन कॉलम्स होते हैं जिसमें सबसे पहले डेट है। डेट हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखते हैं। क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर का मतलब ये है कि हम जो ट्रांजैक्शंस पहले अकर हुई होती है उसको हम पहले लिखते हैं और जो बाद में होती है उसको बाद में, यानी हम टाइम वाइज इसकी रिकॉर्डिंग करते हैं। अकाउंट्स टाइटल है, हमारे पास डिफरेंट अकाउंट्स होते हैं, assets, liabilities, Owners' Equity, तो जो जो अकाउंट्स होते हैं उनके हम टाइटल यहाँ पे लिखते जाते हैं जो इन्वॉल्व होते हैं। रूल ये है कि सबसे पहले हम तमाम अकाउंट्स debit वाले लिख लेते हैं और बाद में हम credit में लिखते हैं जो एक पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन से रिलेटेड होती है एट अ टाइम।
उसके बाद फिर हम debit में अमाउंट लिख देते हैं और credit में अमाउंट लिख देते हैं according to the debit credit rules. अब हम assets के रूल पढ़ रहे हैं तो assets के रूल ये है कि assets अगर इंक्रीज होगा तो हम debit के कॉलम में लिख देंगे और assets अगर डिक्रीज होगा तो हम credit के कॉलम में लिख देंगे। ये ट्रांजेक्शन्स हमारे सामने कुछ ट्रांजेक्शन्स मौजूद हैं, तो इन ट्रांजेक्शन्स को हम देखते हैं वन बाय वन और फिर हम इसकी रिकॉर्डिंग करते हैं। रिकॉर्डिंग करना सीखेंगे किस तरह रिकॉर्ड करते हैं। तो टेंथ अगस्त को, यानी कि डेट दी हुई है टेन अगस्त को क्या हुआ है, sold office furniture for twenty five thousand dollar cash. Cash के अगेंस्ट ऑफिस फर्नीचर सेल किया है। तो अब इसमें दो चीजें इन्वॉल्व हैं। सबसे पहले तो ये है कि आपने ऑफिस फर्नीचर सेल किया है। ऑफिस फर्नीचर एसेट है, सेल करने का मतलब ये है कि वो डिक्रीज हो रहा है। तो अगर रूल क्या है, अगर एसेट डिक्रीज होता है तो हम उसको कहाँ लिखते हैं, credit पे। तो इसकी एंट्री हम कहाँ करेंगे, credit साइड पे करेंगे, क्योंकि एसेट आपके पास से चला गया, आपने बेच दिया, आपने सेल कर दिया, तो एसेट डिक्रीज हो रहा है। Credit पे रिकॉर्डिंग हो जाएगी। और लिखा हुआ है फॉर कैश, यानी कि आपको उसके अगेंस्ट क्या चीज रिसीव हुई है, क्या चीज मिल गई है, कैश। तो यहाँ पे आपके पास जो है वो कैश इंक्रीज हो जाएगा, आपके पास कैश आ जाएगा। और कैश क्या है, एसेट है। एसेट क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। तो एसेट का रूल क्या है कि एसेट अगर इंक्रीज होगा तो हम किस कॉलम में लिख देंगे, एसेट को हम debit कॉलम में लिख देंगे अगर वो इंक्रीज हो रहा है। तो एक एसेट जो इंक्रीज हो रहा है वो debit हो जाएगा, दूसरा एसेट जो डिक्रीज हो रहा है वो credit हो जाएगा। तो ये इसकी रिकॉर्डिंग का तरीका है। तो हम इसको रिकॉर्ड करते हैं, जर्नल में देखते हैं। सबसे पहले हम क्या रिकॉर्ड हम लिखेंगे, डेट, कि किस डेट को ट्रांजैक्शन हो रही है। डेट लिखने का तरीका ये है कि हम सबसे पहले ईयर लिखते हैं, इसमें तो ईयर दिया हुआ नहीं है तो हम मंथ लिख देंगे। कौन सा मंथ है, अगस्त है, और डेट क्या है, टेंथ। टेंथ अगस्त को पहली ट्रांजैक्शन हो रही है। अकाउंट्स सबसे पहले हम debit वाले अकाउंट लिखते हैं। तो यहाँ पे अब हमारे पास क्या चीज़ debit हो रही है, कैश। और नोट कीजिए कि कैश को बिल्कुल हमने लाइन के साथ लिखा है, यानी कोई स्पेस हमने नहीं छोड़ी हुई। कितना कैश इन्वॉल्व है यहाँ पे, कितने कैश रिसीव हो रहे हैं आपको, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स। तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हमने लिख दिया। और फिर credit क्या हो रहा है, फर्नीचर credit हो रहा है, ऑफिस फर्नीचर। और वो हमने फिर credit वाले जो अकाउंट्स हैं वो हम थोड़ी सी स्पेस के बाद लिखते हैं, यानी ऑफिस फर्नीचर। तो आप नोट करें कि debit हमने बिल्कुल लाइन के साथ लिखा है और credit के लिए हमने थोड़ा सा स्पेस छोड़ा है। उसके बाद अमाउंट हम यहाँ पे देखेंगे कि कितनी अमाउंट है, फिफ्टीन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। अ, हमने double entry system पढ़ा था प्रीवियस लेक्चर्स में, तो उसमें double entry system आपको ये बता रहा है कि हर अमाउंट हर ट्रांजैक्शन की जित ए जितनी आप debit करेंगे उतनी ही आपने credit करना लाजमी है। तो debit और credit क्या होना चाहिए है, इक्वल होना चाहिए है, ये double entry system बताता है। तो आप चेक कर लीजिए कि हमने एक ट्रांजैक्शन कंप्लीट की है और जितना हमने debit साइड पे अमाउंट लिखी है उतनी ही हमने credit साइड पे अमाउंट लिखी है। इसी तरह अब हम सेकंड ट्रांजैक्शन देखते हैं। सेकंड ट्रांजैक्शन में क्या हुआ हुआ है, डेट हमारे पास सेकंड ट्रांजैक्शन की है 18 अगस्त। Sold office furniture for 25,000। Again हमने ऑफिस फर्नीचर सेल किया है, लेकिन डिफरेंस क्या है पहली और दूसरी ट्रांजैक्शन में? पहली ट्रांजैक्शन में हमने ट्रांजैक्शन की थी कैश बेसिस पे, जबकि यहाँ पे हमने ट्रांजैक्शन की है ऑन अकाउंट। ऑन अकाउंट का मतलब है उधार पे, ऑन credit, credit पे की है। तो अब हमारे पास रूल अगेन फर्नीचर का वही अप्लाई होगा। ऑफिस फर्नीचर आपने ऑफिस फर्नीचर क्या है, एसेट है, आपने क्या किया है, सेल किया है। तो सेल करने से एसेट क्या हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा। और एसेट अगर डिक्रीज होता है तो रूल क्या है हमारे पास कि डिक्रीज ऑफ एसेट हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं, credit पे। तो इसकी रिकॉर्डिंग हम कहाँ करेंगे, credit पे करेंगे। तो लेकिन ऑन अकाउंट यानी उधार पे, और उधार पे मतलब ये है कि जब आपने अपना फर्नीचर सेल किया है ऑन अकाउंट ऑन credit, तो इसका मतलब है पैसे इन्वॉल्व नहीं है, आपको पैसे नहीं मिले हैं, आपको पैसे मिलेंगे, फ्यूचर में मिलेंगे, मिलने वाले हैं। तो जो पैसे आपको मिलने वाले होते हैं वो कहलाते हैं अकाउंट्स रिसीवेबल। तो अकाउंट्स रिसीवेबल जो है ये वो पैसे हैं जो आपको फ्यूचर में मिलेंगे। ये क्या है, assets है, और ये क्या हो रहे हैं, ये इंक्रीज हो रहे हैं। तो जब ही भी एसेट इंक्रीज होता है, रूल हमारा ये है कि एसेट जब इंक्रीज होता है तो उसको हम कहाँ रिकॉर्ड करते हैं, debit पे रिकॉर्ड करते हैं। तो जब हम इस ट्रांज इसकी ट्रांजैक्शन हम लिखेंगे, इसको रिकॉर्ड करेंगे, तो डेट आप देख लीजिए। अब हम मंथ रिपीट नहीं करेंगे, हम सिर्फ डे दोबारा डालेंगे। उसके बाद एक एसेट इंक्रीज हो रहा है, कौन सा एसेट इंक्रीज हो रहा है, अकाउंट्स रिसीवेबल इंक्रीज हो रहा है, इसलिए हमने उसको debit पे लिखा। कितनी अमाउंट इन्वॉल्व है, 25,000, तो हम यहाँ पे 25,000 लिख देंगे। ये पैसे अभी मिल जाएंगे। और ऑफिस फर्नीचर आपने क्योंकि सेल किया है, डिक्रीज हो गया, तो डिक्रीज हो गया तो इसका मतलब है एसेट डिक्रीज होता है तो उसको हम credit पे लिखते हैं, इस वजह से हमने इसको credit पे लिख दिया। अब आप पहली और दूसरी ट्रांजैक्शन में डिफरेंस आप क्लियर कर देख लीजिए कि पहली ट्रांजैक्शन में हमारे पास कैश इंक्रीज हुआ है, दूसरी ट्रांजैक्शन में क्योंकि ये हमने ऑन अकाउंट ट्रांजैक्शन की थी कैश इंक्रीज नहीं हुआ बल्कि फ्यूचर में इंक्रीज होगा, तो जो अमाउंट फ्यूचर में मिलने वाली होती है उसको अकाउंट्स रिसीवेबल कहते हैं, इसी वजह से हमने उसको अकाउंट रिसीवेबल को debit किया है। और दोनों ही एंट्रीज में आपके पास ऑफिस फर्नीचर credit हो गया क्योंकि ऑफिस फर्नीचर डिक्रीज हो रहा है, एसेट डिक्रीज होता है तो हम उसको किस साइड पे लिखते हैं, credit साइड पे लिखते हैं। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन हम देखते हैं। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन हमारी ट्रांजैक्शन है ट्वेंटी फोर अगस्त की, purchase office equipment for cash fifteen thousand. अब आपने क्या किया है, ऑफिस इक्विपमेंट परचेज किया है। तो जब आप ऑफिस इक्विपमेंट परचेज करते हैं, परचेज करते हैं तो आपके पास ऑफिस इक्विपमेंट क्या होता है, इंक्रीज होता है, और ऑफिस इक्विपमेंट क्या है, एसेट है। और रूल क्या है कि जब ऑफिस, जब एसेट इंक्रीज होता है तो उसको हम किस कॉलम में लिखते हैं, debit कॉलम में। तो इसकी रिकॉर्डिंग कहाँ होगी, debit कॉलम में। और कैश आपके पास से क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है। कैश क्या है, एसेट है। सो कैश आपका डिक्रीज हो रहा है क्योंकि आप जब भी एसेट परचेज करते हैं और पेमेंट अगर आपने कैश पे की है तो कैश आपके पास से चला जाता है, तो कैश डिक्रीज हो रहा है और कैश क्या है, एसेट है। तो ए, अगर एसेट डिक्रीज होता है तो उस कॉल उसको किस कॉलम में लिखते हैं, उसको हम credit कॉलम में लिखते हैं। तो यहाँ पे हम उसको किस कॉलम में लिखेंगे, credit कॉलम में लिखेंगे। तो ये हमारे पास डेट मौजूद है ट्वेंटी फोर अगस्त, और ट्वेंटी फोर अगस्त को हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम हमेशा debit वाली एंट्री लिखते हैं। तो हमारे पास ऑफिस इक्विपमेंट debit हो रहा है, कितने से हमने परचेज किया है इक्विपमेंट, इक्विपमेंट हमने फिफ्टीन थाउजेंड से परचेज किया है, तो हमने इसको debit कर दिया। और आप देखें debit हमने बिल्कुल लाइन के साथ लिखा हुआ है, कोई स्पेस नहीं छोड़ी है। जबकि हम जब credit लिखेंगे तो credit के लिए हम स्पेस छोड़ेंगे। और फिर हमने लिखा है कैश, क्योंकि कैश आपके पास से जा रहा है, डिक्रीज हो रहा है, और जब कैश डिक्रीज हो रहा है, एसेट डिक्रीज होता है, तो हम उसको credit कॉलम में लिखते हैं। तो हमने उसको credit कॉलम में लिख दिया। तो ये हमारे पास purchase of asset, any asset for cash था। नेक्स्ट ट्रांजैक्शन हम देखेंगे। Next transaction against purchase of asset है, but this is on account. तो आप देखिए purchase of office equipment फिफ्टीन थाउजेंड ऑन अकाउंट है। तो ऑन अकाउंट मीन्स आपने एसेट परचेज किया है उधार पे, तो एसेट परचेज किया है, इंक्रीज हुआ है, तो हम उसको किस कॉलम में लिखेंगे? बिल्कुल जैसे हमने थर्ड ट्रांजैक्शन लिखी है उसको हमने debit पे लिखा है, तो यहाँ पे भी हम debit पे ही लिखेंगे, लेकिन ऑन अकाउंट लिखा है। On account means liability involve है, आपने पैसे दिए नहीं है, आपने देने हैं, तो जो पैसे आपने देने होते हैं उसको हम क्या कहते हैं? Accounts payable. अकाउंट्स पेएबल क्या है कंपनी के लिए? वो लायबिलिटी है और रूल assets के अगेंस्ट है, यानी कि जब लायबिलिटी इंक्रीज होती है, लायबिलिटी इंक्रीज हो रही है, और जब लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो उसको हम किस कॉलम में लिखते हैं? उसको हम credit कॉलम में लिखते हैं। हम्म, उसको हम credit कॉलम में मेंशन कर देते हैं, this one like this. So यहाँ पे दिस credit कॉलम में हम लिख देंगे। तो अब जब एंट्री को हम रिकॉर्ड करते हैं, कि, किस डेट की बात हो रही है? ट्वेंटी सिक्स की बात हो रही है, बिल्कुल ट्वेंटी फोर की ट्रांजैक्शन की तरह ऑफिस इक्विपमेंट हमारे पास debit हो जाएगा, क्योंकि ये debit हो रहा है तो हम इसको यहाँ पे debit कॉलम में लिख देंगे। कितने का है? फिफ्टीन थाउजेंड का। तो हमने एसेट कितने का परचेज किया है? फिफ्टीन थाउजेंड का। अगर आप पैसे दे देते तो कैश आपके पास credit हो जाता, लेकिन आपने पैसे नहीं दिए हैं, उधार किया है, उधार लायबिलिटी है, तो अकाउंट्स पेबल, क्योंकि जब लायबिलिटी इंक्रीज होती है तो वो credit पे रिकॉर्ड होती है, फिफ्टीन थाउजेंड की एंट्री हमने रिकॉर्ड की। अब अगर आप ट्रांजैक्शन नंबर थ्री और फोर को कंपेयर करें तो आप देखें कि पहली ट्रांजैक्शन जो कि हमारे पास, यानी ट्रांजैक्शन नंबर थर्ड, दोनों सूरतों में हमने ऑफिस इक्विपमेंट क्या किया था, दोनों सूरतों में हमने ऑफिस इक्विपमेंट परचेज किया था। तो जब आप एसेट परचेज कर रहे हैं तो एसेट इंक्रीज हो रहा है, इसीलिए हमने उसको debit किया है। लेकिन एक सूरत में हमारे पास जो एसेट है वो क्या हो रहा है, एसेट इंक्रीज हो रहा है कैश के अगेंस्ट, तो कैश हमने यहाँ पे credit कर दिया क्योंकि कैश जा रहा है, डिक्रीज हो रहा है। दूसरी सूरत में जो हमने इक्विपमेंट परचेज किया है वो उधार पे किया है, तो उधार क्या है, लायबिलिटी है, और लायबिलिटी जब भी इंक्रीज होती है तो उसको हम credit पे लिखते हैं, ये रूल है, इस वजह से हमने इसको credit किया है। Next and the last transaction हम चेक करते हैं। अब नेक्स्ट ट्रांजैक्शन जो है अगस्त ट्वेंटी एट की, और अगस्त ट्वेंटी एट को वो कहते हैं the company purchase building worth five fifty thousand. तो बिल्डिंग परचेज की है, डेट क्या है ट्वेंटी एट।
बिल्डिंग परचेज की है, परचेज का, अ, मतलब है बिल्डिंग इंक्रीज हो रही है, एसेट है, एसेट इंक्रीज होता है तो रूल है उसको debit पे लिखते हैं। तो हमने बिल्डिंग कितने की परचेज की है, 50,000 की, इसी वजह से हमने इसको debit किया है। कैसे परचेज की है, लिखा हुआ है बाय पेइंग, अ, 5,000 कैश। तो हमने क्या किया है, 5,000 कैश दिया है। कैश आपका एसेट है, दे रहे हैं आप, पे कर रहे हैं, तो एसेट डिक्रीज हो रहा है। एसेट डिक्रीज होता है तो हम उसको credit पे लिखते हैं। तो इसका मतलब है कि यहाँ पे हमने कैश लिखना है और credit वाली अमाउंट थोड़ा सा स्पेस दे के लिखते हैं। तो कैश हमने क्या लिख दिया, हमारे पास से कैश कितना चला गया, आ, हमारे पास से कैश गया 5,000। और ट्रांजैक्शन कंप्लीट करने के लिए उसने क्या लिखा हुआ है, and sign a note for the remaining balance, यानी नोट्स पेबल साइन किया है, उधार किया है, लायबिलिटी इंक्रीज हो गई है फॉर द रिमेनिंग बैलेंस, यानी 50,000 का एसेट है, 5,000 कैश दिए तो रिमेनिंग बैलेंस कितना हो गया, रिमेनिंग बैलेंस जो अभी हमने देना बाकी है वो कितना है, 45,000 देना बाकी है। इसका मतलब है लायबिलिटी क्रिएट हुई है और साइन अ नोट है, नोट पेबल इन्वॉल्व है, तो यहाँ पे हम लिख देंगे नोट पेबल, जो कि आपकी लायबिलिटी है। सो ये तमाम हमारे रूल्स थे, अ, debit and credit rules थे एसेट से रिलेटेड। हमने देखा एसेट परचेज करते हैं तो फिर हम क्या रिकॉर्ड करते हैं, एसेट, अ, सेल करते हैं तो हम किस तरह रिकॉर्ड करते हैं, और परचेज और सेल जब हम कैश पे करते हैं तो कैसे रिकॉर्ड करते हैं, जब हम credit पे करते हैं तो कैसे रिकॉर्ड करते हैं। So that's it from this, uh, lecture. Uh, next lecture जो है हमारा वो है, uh, debit credit rules of, uh, liabilities. उसके बाद नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे debit credit rules for, uh, owners equity, then expenses and then revenue. So take care class.